केंद्र सरकार के छात्र विरोधी नीतियों के खिलाफ आज पटना के कारगिल चौक से विरोध मार्च यानि विधान सबा का घिराव करने के लिए आज यूबा कॉंग्रिस चात्र विरोधी ने आज पटना की सडकों का नजारा आप देखे किस तरह से कारगिल चौक से विधान सबा के लिए निकले थे तभी जेपी गोलंबर पे ही उन्हें रोक दिया गया पुलिस के द्वारा जेपी गोलंबर पे जब पुलिस ने उन्हें रोका NISU के छात्रों को तो पुलिस ने वहां लाठी चार्ज कर दी आप तस्वीरों में देखिए कि किस तरह से नारेवाजी कर रहे थे सरकार के खिलाफ केंद सरकार और बिहार सरकार के खिलाफ नारेवाजी कर रहे थे रोजगार और केंद सरकार के छात विरोधी नीतियों के खिलाफ ये गोलबंद होकर पटना की सड़कों का ये नजारा है कि विरोध करने के लिए विधानसवा का घेराव करने के लिए जब निकले थे तब ही उन्हें पुलिस ने वहाँ जेपी गोलमबर पे ब्रेर्केट लगा कर रोक दिया, उसी बक्त चात्र जो है उग्र हो गए और जब उग्र हो गए तो छात्र के उपर पुलिस ने लाठी चार्ज कर दी है वो तस्वीर आपके सामने है स्क्रिन पे किस तरह से पुलिस ने उन्हें दोड कर पकड़ा है। लाठी चार्ज किया है वो तस्वीर आपके स्क्रिन पे है कि किस तरह से पुलिस ने जब सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे रोजगार को लेकर नारेबाजी कर रहे थे सरकार से मांग कर रहे हैं कि छात्र विरोधी जो केंद सरकार की नीती है उसके खिलाफ वो मांग कर रहे हैं और रोजगार को लेकर विधान सवा का घिराव करने जा रहे थे तबी पुलिस ने वहां रोक दिया और उसके बाद लाठी चार्ज हुई है वो तस्वीर आपके सामने है किस तरह से पुलिस उन्हें दोडा दोडा कर पीट रही है कर दोड़ रहे हैं आपके सामने है कर दोड़ दोड़ आपके सामने है झाल प्रतार बचाल लूब रगे बनानों, फिल्षेट करत एंट में तो अढ़ेट, अपार करेंगे अगा प्राव्ग कर देर्ट करत दो और देदेंगे लिवयरा की कि अभ़ा। झाल झाल